नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में जो हम बात करेंगे कन्या उत्थान योजना की राशि को लेकर के 2019 से 22 सेशन की जितनी भी बिहार विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर की छात्राएँ हैं वो सभी ये जो है पूछ रही हैं कि क्या हम अपना ऑनलाइन आवेदन अब शुरू कर सकते हैं, क्या हम लोग का जो है पोर्टल पे नाम ऐड हो चुका है। इसको लेकर के जो पूर्व में भी हमने आप सभी को अपडेट दिया था, जिसमें कि बताया था कि आप सभी को अपना पहले तो डाटा अपडेट करवाना होगा। तो डाटा कैसे अपडेट करवाना है ये सभी जो जानकारी आपको पहले भी प्राप्त हो चुकी है, लेकिन आज के वीडियो में फिर से हम आप सभी को बता देंगे क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन लास्ट वीडियो के बाद आए थे। बहुत सारी छात्राओं का सवाल ये है कि जो डाटा अपडेट करवाना है, यूनिवर्सिटी में जाकर के डॉक्यूमेंट जमा करना है, तो क्या उस डॉक्यूमेंट को जमा करने के लिए हमारे फैमिली के कोई भी मेंबर जा सकते हैं? तो जी हाँ, आपके फैमिली के कोई भी मेंबर जा कर के आपका डाटा अपडेट करवा सकते हैं, बस शर्ते यूनिवर्सिटी आना पड़ेगा। यूनिवर्सिटी आने के बाद जो है आपको कुछ कागजात लगाने हैं, जिसमें कि आपको अपना जो है रजिस्ट्रेशन स्लिप, अपना मार्कशीट का फ़ोटोकॉपी, अपना आधार कार्ड का फ़ोटोकॉपी जो आपको लगाते हुए जो जमा करना होगा डीएसडब्ल्यू डिपार्टमेंट में यूनिवर्सिटी में आकर के। अब छात्रा अगर है यहाँ पे अवेलेबल तो छात्रा खुद भी आ सकती है, या फिर उनके पिताजी, उनकी माताजी, उनका भाई आकर के जमा कर सकता है। और बहुत सारी छात्राओं का सवाल ये आया कि सेकेंड डिवीज़न वाली को जो है ये राशि पचास हज़ार की नहीं मिल पाती है क्या? तो नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। फर्स्ट डिवीज़न और सेकेंड डिवीज़न दोनों को ही जो है पचास हज़ार की राशि दी जाती रही है और अभी दी जाएगी, क्योंकि 2018 से 21 सेशन से जितनी भी छात्राएं पास आउट हुई हैं उन सभी को पचास हज़ार की राशि मिली है। उसमें भी जितनी भी छात्राएं फर्स्ट और सेकंड की हैं तो दोनों ही लोग को जो है पचास हज़ार की राशि मिली है। अब बहुत सारी छात्राएं बोल रही हैं कि ये बैंक सीडिंग क्या है। बैंक सीडिंग ये है कि आपका अकाउंट जो है एनपीसीआई से लिंक होना चाहिए। बैंक सीडिंग के लिए आपको जो है एक लिंक मैं प्रोवाइड कराऊंगा, जिससे कि आपको चेक कर लेना है कि आपका बैंक जो है सीडेड है कि नहीं है यूआईडीएआई के वेबसाइट पे। साथ ही आप सभी जो है अपना करंट में आवासीय बनवा लीजिए। अगर आपका आवासीय 2022 2023 का बना हुआ है तो चलेगा, या फिर 2021 का भी बना हुआ है तो आपका जो आवासीय चलेगा। उससे पहले का अगर आपका आवासीय प्रमाण पत्र है तो फिर आपको नया से आवासीय प्रमाण पत्र apply करवाना होगा और फिर जो है आपको ऑनलाइन apply में उस, उस आवासीय प्रमाण पत्र का क्रमांक संख्या जो है देना पड़ेगा। तो आप सभी जो है ये सारा जो है काम करके रख लीजिए। बहुत सारी जो विवाहित छात्राएं हैं वो भी परेशान हैं, वो कह रही हैं कि हमें नहीं मिलेगा क्या? तो आप सभी को भी मिलेगा, विवाहित हो या अविवाहित हो, स्नातक उत्तीर्ण होने पे पचास हज़ार की राशि दोनों को ही मिलती है। और बहुत सारी छात्राएं जो है दूसरे यूनिवर्सिटी की हैं और वो ये पूछ रही हैं कि हमारे यूनिवर्सिटी का कब शुरू होगा। तो आपकी यूनिवर्सिटी का कब शुरू होगा इसको जानने के लिए आपको सबसे पहले इस medhasoft के पोर्टल पे जाना होगा। पोर्टल पे जाने के बाद आपको अपना डिटेल्स डालते हुए चेक करना होगा रजिस्ट्रेशन। अगर आपका उसमें नाम पॉपअप करके आ जाता है मतलब कि आपका नाम ऐड कर दिया गया है और आपके फादर्स का नाम ऐड कर दिया गया। अगर नहीं आता है तो आपको इंतज़ार करना होगा जब तक कि ऑफिशियली आपकी यूनिवर्सिटी अनाउंस नहीं कर देती है। बहुत सारी छात्राएँ बिहार विश्वविद्यालय की हैं जो कि एम डी डी एम कॉलेज में पढ़ रही हैं, आर एन कॉलेज में पढ़ रही हैं, एल एस कॉलेज में पढ़ रही हैं। तो इन तीन ऐसे कॉलेजेस में जो है बी कॉम का कोर्स जो सेल्फ फाइनेंसिंग पे चलाया गया था, जिसके वजह से जो है इन तीनों कॉलेज की छात्राओं को पचास हज़ार की राशि बी कॉम वाली को, बाकी बी ए बी एस सी वाली को मिलेगा, बस बी कॉम वाली छात्राओं को नहीं मिल पाएगा पचास हज़ार का राशि। और चलिए हम आपको जो है डॉक्यूमेंट जो है आपको बता देते हैं, हालांकि हमने आपको एक बार डॉक्यूमेंट बता ही दिया है। डी एस डब्ल्यू ने नोटिस जारी कर दिया है और जितने भी स्नातक उत्तीर्ण छात्राएं हैं उनको बोला गया है कि विश्वविद्यालय में आकर के जो अपना पंजीयन रसीद, मूल या प्रोविजनल अंक पत्र और आधार कार्ड की छाया प्रति अध्यक्ष छात्र कल्याण कार्यालय में जो है जमा करेंगे। इसे ही जो है डी एस डब्ल्यू डिपार्टमेंट भी बोला जाता है। अभी चलिए हम आपको डी बी टी के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र क्या होता है, क्योंकि आपका जो पैसा पचास हज़ार भेजा जाता है आपके खाते में उसी के तहत भेजा जाता है। तो देखिए आपको जो है डी बी टी के लिए सिंपल क्या करना पड़ता है, इसका पूरा नाम है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र। इसमें जो है आप जैसे ही आइएगा तो आपको जो है यहाँ पे पहले तो आपका आधार नंबर बोलने डालने के लिए बोला जाएगा। आधार नंबर डालने के बाद जो है नीचे आप देख रहे हैं इंटर सिक्योरिटी कोड, तो जो सिक्योरिटी कोड रहता है वो यहाँ पे डालेंगे, सेंड ओटीपी करेंगे। सेंड ओटीपी करने के बाद जब कुछ इस प्रकार का आपका मैसेज आएगा, congratulation your Aadhaar bank mapping has been done, और आपका जो भी आधार नंबर रहेगा वो यहाँ पे मास्क आधार दिखेगा। फिर बैंक सीडिंग स्टेटस एक्टिव दिखेगा, बैंक सीडिंग डेट कब का है वो दिखेगा और कौन सा बैंक सीडेड है वो भी आपको दिखेगा। तो इसके लिए एक स्पेशल वीडियो अगर हम बना दें तो आप लोग जो है ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ पाइएगा। और आपका ऑनलाइन आवेदन अभी फ़िलहाल नहीं शुरू हुआ है। पहला काम है कि आप लोग अपना अपना डॉक्यूमेंट यूनिवर्सिटी में जा कर के जमा कर लीजिए, उसके बाद ही जो है आप लोग का ऑनलाइन आवेदन का प्रक्रिया जो है पेपर में आएगा या फिर जो है आपका नोटिस अलग से आएगा, तो आपको जो है apply करना रहेगा। और apply करने के नब्बे दिनों के बाद जो है आप सभी का पैसा या नब्बे दिनों के भीतर आपका जो है पैसा दे दिया जाता है, अगर आपका सारा डॉक्यूमेंट डिटेल्स सही रहता है तो। तो आप सभी जो हमारे साथ बने रहिए ClickToday चैनल की तरफ से आपको जो है हमेशा अपडेट दिया जाता रहेगा। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार का सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट कर लीजिएगा। और बिहार विश्वविद्यालय के जितने भी छात्र हैं वो सभी जो है अपना अपना ऑनलाइन आवेदन करने के लिए जो है अपना डॉक्यूमेंट जो है पहले यूनिवर्सिटी में जा कर के जमा कर दीजिए, उसके बाद आपका पोर्टल पे नाम ऐड हो जाएगा। नाम ऐड होने के बाद जो है आप सभी का सारा डिटेल्स शो करने लगेगा वेबसाइट के ऊपर। अभी हम medhasoft के ऊपर चलते हैं।
और medhasoft के ऊपर जब हम जाएंगे तो कुछ डिटेल्स आपको हम दिखाना चाहते हैं। आप जो है ClickToday चैनल पे आकर के जो है ClickToday चैनल पे आने का जो है नीचे आप जैसे कोई भी वीडियो खोलते हैं कन्या उत्थान वाला तो वेबसाइट हमारा खुलेगा और यहाँ पे आके आप जो है medhasoft जैसे सर्च करिएगा तो यहाँ पे नीचे आने के बाद बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिख जाएंगे। medhasoft graduation apply 2023, इस पे जो है जैसे मान लीजिए अगर हमने क्लिक किया तो आपके जितने भी इम्पोर्टेंट्स जो अपडेट्स होते हैं यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। लेकिन फिर हम आपको एक और यहाँ पे medhasoft Bihar dot N I C स्नातक पेमेंट, इसके ऊपर जैसे क्लिक करिएगा तो आपको इम्पोर्टेंट लिंक्स जितने होंगे ये आपको प्रोवाइड हो जाएंगे। अभी चलिए हम आपको रजिस्ट्रेशन वाले स्टेटस पे लेके चलते हैं। यहाँ पे एक हम लिंक पे क्लिक कर लिए, इस रजिस्ट्रेशन के पोर्टल पे जैसे चलते हैं तो कुछ चीज़ वहाँ पे आपको दिखाई देगा। यहाँ पे होम देख रहे हैं, स्टूडेंट देख रहे हैं, स्टूडेंट देखने के बाद जो है यहाँ पे आप यूनिवर्सिटी देख रहे हैं और यूनिवर्सिटी देखने के बाद लिस्ट ऑफ कॉलेजेस देख रहे हैं। आपका कॉलेज इस लिस्ट में है कि नहीं है ये चेक करने के लिए आप यहीं से जो है चेक कर पाइएगा। जैसे यहाँ पे आइएगा उसके बाद जो है आपको क्या करना है कि अपना यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो है एफिलिएटेड कॉलेज या फिर ऑल, तो आप ऑल ही रहने दीजिएगा। उसके बाद सर्च करिएगा। जैसे ही आप सर्च करिएगा तो आपका ये दिख जाएगा कि कौन सा कौन सा कॉलेज जो है लिस्टेड है और कौन से कॉलेज का कौन सा कोर्स जो है इसके ऊपर लिस्टेड है, जिसमें कि छात्राएं अगर नामांकन ली है तो उनको पचास हज़ार की राशि दी जाएगी। तो ये अगर आप चेक कर लेती हैं तो आपको अभी के अभी पता चल जाएगा कि आपका कॉलेज इसमें है कि नहीं है और आपको पचास हज़ार की राशि मिलेगी कि नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे कॉलेजेस का जो है नाम आना शुरू हो गया है। डी ओ चांद आ गया, doctor Ganesh Rai degree college Sitamarhi आ गया, R M L S college Muzaffarpur आ गया। तो यहाँ पे बहुत सारे कॉलेज के नाम आपको दिख रहे होंगे। अब इसमें जो है कोर्स कौन से कौन से लिस्टेड है ये भी आपको जो है दिख जाता है। लिस्ट ऑफ कोर्सेज ये भी यहाँ पे दिया हुआ है, तो इस पर भी क्लिक करके जो आप सभी जो है देख सकती हैं। ये देखना आप लोग को महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि बहुत सारी छात्राओं का ऐसा होता है कि ऐसे कॉलेज में नामांकन दर्ज हो जाता है जिसमें कि उनका मान्यता जो है रहता तो है लेकिन वो अर्ध सरकारी रहता है और उस केस में उनको स्कॉलरशिप की राशि नहीं मिल पाती है। तो यहाँ पे देख लीजिए कॉलेज का नाम आप जो है सेलेक्ट कर सकती हैं, बी एम डी या फिर जो भी आपको जगन्नाथ मिश्रा कॉलेज। फिर जो है यहाँ पे एकेडमिक सेशन आपको सेलेक्ट कर लेना है, एकेडमिक सेशन उन्नीस से बाईस सेलेक्ट कर लीजिए। फैकल्टी नेम में आप ऑल ही रहने दीजिए और आप जो है इसके सर्च कर दीजिए। जैसे ही सर्च करिएगा तो कुछ देर बाद जो है आपका सर्च रिजल्ट में खुल करके आएगा कि कौन से कौन से कोर्स जो है इसके अंदर लिस्टेड है। तो देखिए यहाँ पे जो है कोर्स जितने भी लिस्टेड है वो खुल करके आ गया। हमने उन्नीस से बाईस डाला था तो कोई ऑप्शन यहाँ पे नहीं आया नीचे में। कारण ये था कि अभी उन्नीस से बाईस वालों का अपडेट किया जा रहा है। तो पहले जो भी कोर्स लिस्टेड है वो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं और ये देखने के बाद जो है आप लोग अपना संतुष्टि पा लीजिए कि आपका कॉलेज भी इसमें एडेड है या नहीं है। अगर किसी प्रकार की जानकारी और चाहिए तो नीचे कमेंट करिए। तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।